प्रभु यीशु के मीठे नाम पर हम आप सभी लोगों का अभिवादन करते हैं। जय यीशु, हालेलुया, हम प्रभु के वचन सुनेंगे।
जय यीशु, हालेलुया।
मत्ती के सुसमाचार का अध्याय 13 वचन 24 से ईसा ने उनके सामने एक और दृष्टांत प्रस्तुत किया। स्वर्ग का राज्य उस मनुष्य के सदृश है जिसने अपने खेत में अच्छा बीज बोया था, परंतु जब लोग सो रहे थे तो उसका बैरी आया और गेहूं में जंगली बीज बोकर चला गया। जब अंकुर फूटा, बालें लगी, तब जंगली बीज भी दिखाई पड़ा। इस पर नौकरों ने आकर स्वामी से कहा, मालिक, क्या आपने अपने खेत में अच्छा बीज नहीं बोया था? उसमें जंगली बीज कहां से आ पड़ा? स्वामी ने उनसे कहा, यह किसी बैरी का काम है। हालेलुया, यह किसी बैरी का काम है।
हालेलुया।
प्रियजनों, मैं आपको इस बात पर कुछ विशेष बातें प्रभु के नाम पर समझाना चाहूंगा कि अक्सर लोग सोचते हैं कि जीवन में जो भी होते हैं सब ऊपर वाले की मर्जी से होते हैं। कई लोग बोलते हैं सब प्रभु का काम है, कुछ लोग बोलते हैं सब मेरा किस्मत है और जो भी किस्मत पर लिखी हुई है वो सब होगी ही जरूर। इसलिए हर दुख को, हर विपत्ति को, हर परेशानी को सब ऊपर वाले की मर्जी समझते हैं। अचानक कोई यूं ही मर जाते हैं, दुर्घटना आ जाती है, कई तकलीफें घर में आ जाती है, बर्बादी आ जाती है, तब कई लोग बोलते हैं ऊपर वाले की मर्जी है। लेकिन पवित्र वचन हमको यह बताना चाहते हैं कि जो कुछ भी होते हैं उसे सब ऊपर वाले की मर्जी समझकर बैठना नहीं है। कई चीजें ऐसे हमारे जीवन में हो रही है जो ऊपर वाले की मर्जी नहीं है, बल्कि प्रभु कहता है ये किसी बैरी का काम है। कई चीजें हमारे जीवन में ऐसी है जो बैरी का काम है, शत्रु का काम है। प्रभु ने कहा यूहन्ना के अध्याय 10 वचन 10 में, चोर केवल चुराने, मारने और नष्ट करने केवल आते हैं, किंतु मैं इसलिए आया हूं कि तुम्हें जीवन मिले, भरपूर जीवन मिले।
तो प्रभु का कार्य है जीवन देना, और एक शत्रु है जो बराबर आया करता है और वो चुराता है, मारता है, नष्ट करता है। इसे प्रभु कहता है बैरी का काम है, ये मेरा कार्य नहीं है। इसलिए शत्रु शैतान अनेक परिवारों से शांति को, आनंद को और उनकी संपत्ति के क्षेत्र में आई हुई, आ, उन्नति को सब चोरी करते हैं और रिश्ताओं को तोड़ डालते हैं, शरीर के स्वास्थ्य को मारते हैं और अनेक लोगों की मृत्यु भी शत्रु का कार्य है। कितने लोग नशे में मर जाते हैं। शायद प्रभु ने कई साल तक, 80 या 90 साल तक सेवा कार्य के लिए धरती पर भेजते हैं, लेकिन 30-40 के उम्र में कई लोग नशे खा खा कर चले जाते हैं और लोग बोलते हैं सब ऊपर वाले का कार्य है। ऊपर वाले का कार्य नहीं है। इसलिए हम इस समय मनन करेंगे कि शत्रु शैतान किस तरह धरती पे हमारे बीच में काम करते हैं। यहाँ पर हम पढ़ते हैं, परंतु जब लोग सो रहे थे, बैरी आया, गेहूं में जंगली बीज बोकर चला गया। बैरी तब आते हैं जब लोग सोते हैं। बाइबल की भाषा में ये नींद जो है, पाप में जब जीवन बिताते हैं उसी को कहते हैं पाप की नींद। इसलिए बाइबल हमको बताते हैं नींद से जागने की घड़ी आ गई है। हालेलुया, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah,
इसलिए पाप की नींद सोने वालों के जीवन में केवल शत्रु अपना काम कर सकता है। इसलिए बाइबल कहता है शत्रु को, शैतान को मौका नहीं देना। शत्रु को मौका कब मिलता है? जब हम पाप करते हैं। पाप के द्वारा केवल शत्रु काम करता है। ईश्वर अपना काम कैसे करता है बाइबल हमको बताते हैं। पवित्र वचन हमें बताती है कि ईश्वर अपना सारा कार्य अपने वचन के द्वारा करता है। प्रभु अपना समस्त कार्य वचन के द्वारा करता है। बोले हालेलुया।
hallelujah,
प्रवक्ता ग्रंथ 42:15, प्रभु अपने शब्द द्वारा अपने कार्य संपन्न किए। By the words of the Lord his works are done. प्रभु वचन के द्वारा कार्य करते हैं और ये वचन के भंग जहां जहां होता है, ईश्वर की आज्ञाओं का भंग जहां होता है, वहां पर शत्रु काम करता है। वचन के द्वारा प्रभु काम करता है और वचन भंग के द्वारा शैतान काम करता है। इसलिए जब भी जहां पे भी ईश्वर की इच्छा का भंग होता है, ईश्वर की आज्ञा का भंग होता है, ईश्वर का कहना नहीं माना जाता है, इसी को हम लोग पाप कहते हैं। तब शत्रु को मौका मिलता है।
और वो क्या-क्या हमारे जीवन में लाते हैं। इसी को प्रभु ने कहा, चुराता है, वो मारता है, वो नष्ट करता है। और वो सारा कार्य शैतान का है, प्रभु का नहीं है। प्रभु अपने जीवन के द्वारा, ईसा मसीहा अपने जीवन के द्वारा हमें प्रकट किया कि ईश्वर कौन होता है। वचन हमें बताते हैं, कुलुस्सियों के नाम पत्र अध्याय एक वचन सोलह में हम पढ़ते हैं और एक वचन पंद्रह में हम पढ़ते हैं कि ईसा मसीहा अदृश्य ईश्वर का प्रतिरूप है, समस्त सृष्टि का पहला उठा है। अदृश्य ईश्वर का प्रतिरूप यीशु है। तो इसलिए यूहन्ना के अध्याय चौदह वचन नौ में प्रभु ने कहा, जिसने मुझको देखा है उसने पिता को देखा है। तो यीशु को देखकर क्या हम कह सकते हैं कि इतने सारे ये पाप के दंड के रूप में हमारे जीवन में आने वाली विपत्तियाँ, क्या ये सब प्रभु का कार्य है? क्या प्रभु ऐसा दंड दे सकता है? क्या प्रभु हमें हमारे पापों के कारण हमको दंड देते हैं? कई लोग सोचते हैं, हाँ, इन्होंने पाप किया इसलिए प्रभु ने उनको दंड दिया, वो आदमी पाप में था इसलिए प्रभु ने उनको मार डाला। इस तरह हम कभी-कभी लोग बोलते हैं। लेकिन यीशु की आँखों से जब पुराने विधान को भी हम पढ़ते हैं तब हमको समझ में आते हैं कि ये प्रभु का काम नहीं है, वास्तव में ये पाप का करामत है, पाप का काम है। इसलिए हम लोग, अ, यिर्मयाह के अध्याय दो वचन उन्नीस में हम इस तरह पढ़ते हैं। फादर आपको पढ़कर सुनाएँगे। यिर्मयाह अध्याय दो वचन उन्नीस हम पढ़ते हैं, तुम्हारी दुष्टता तुमको दंड देती है, तुम्हारी दुष्टता तुमको दंड देती है, तुम्हारा विश्वासघात ही तुमको मारता है। कौन मारता है? विश्वासघात मारता है, हमारा विश्वासघात। और कौन दंड देती है? हमारी दुष्टता हमको दंड देती है। इस पर विचार करो और जान लो, अपने प्रभु ईश्वर का परित्याग करना और उस पर श्रद्धा नहीं रखना तुम्हारे लिए कितना दुखद और कटु है। तो आज दुखद बातें, कटु बातें परिवार में बराबर हो रही है। पाप के कारण आने वाली हर एक चीज में दुख है, कटुता है, कड़वाहट है, bitterness and pain. Hallelujah, Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
इसलिए ये सब कौन लेके आते हैं? वास्तव में पाप के कारण शत्रु लेके आते हैं। ये जंगली बीज उसने बोया।
और जंगली पौधा हमारे परिवार में कहीं दिखाई देता है। गुस्सा, क्रोध, निराशा, खुदकुशी, आर्थिक परेशानी, संतानहीनता, विधवापन, कई चीजें हैं। और कुछ लोग कहते हैं किसी ने कुछ किया, कि कोई तंत्र मंत्र किया इसलिए हमारे ऊपर ऐसा होता है। कई लोग बोलते हैं कि फादर जी आप थोड़ा सा प्रार्थना कीजिए, हम बीमार है, किसी ने हमारे विरुद्ध कुछ किया है। ज़्यादातर लोग इस तरह विश्वास करते हैं कि किसी के कुछ करने के द्वारा हमारे जीवन में तकलीफ आ जाती है। बोले हालेलुया, हालेलुया।
Hallelujah, Hallelujah.
कुछ लोग कहते हैं हमारा घर जहां है ना, ये घर गलत जगह में है इसलिए बीमार हो जाता है। कई लोग बोलते हैं ये घर का जगह ठीक नहीं, ये जमीन ठीक नहीं, इसलिए विपत्ति आती है। किंतु पवित्र वचन हमें क्या बताते हैं? गणना ग्रंथ के अध्याय 23 वचन 23 में हम पढ़ते हैं, 23 23 बुक ऑफ नंबर्स, कि तंत्र मंत्र तुम पर नहीं चलेगा, जादू टोना तुम पर असर नहीं करेगा। इसलिए तंत्र मंत्र जादू टोना तुम पर नहीं चलेगा। इसलिए प्रभु ने कहा लूकास के अध्याय 10 वचन 19, मैंने तुम्हें सांपों बिच्छुओं बैरी की सारी शक्तियों को पैरों तले कुचलने का सामर्थ्य दिया, कुछ भी तुम्हें कोई हानि नहीं पहुंचा सकेगा। और अय्यूब के अध्याय 5 वचन 6, याद रखना अय्यूब 5:6, क्योंकि विपत्ति मिट्टी में पैदा नहीं होती, दुख भूमि में उत्पन्न नहीं होता। तो जमीन के कारण परेशानी नहीं आती, तो फिर ये परेशानी सब कहां से आती? और लोग तुम पर आक्रमण करता है और अत्याचार करते हैं, किसी ने कुछ किया, आपको शायद कुछ बदुआ दिया और आपको ऊपर किसी ने श्राप दिया, तो क्या ये सब आप पर चलेगा? बाइबल क्या बताती है? बाइबल हमको बताते हैं कि जब तक हम पाप नहीं करते हैं तब तक ये सारी चीज हमारे ऊपर नहीं होगी। यूदित का ग्रंथ अध्याय 11 वचन 10, क्योंकि हमारी जाति को तब तक ना तो दंडित किया जाता ना हमारे विरुद्ध तलवार उठाई जाती जब तक हम ईश्वर के विरुद्ध पाप न करें। जब तक हम प्रभु के विरुद्ध पाप नहीं करें कोई तलवार हमारे ऊपर नहीं चलता। दूसरे लोग जो भी हमारे बारे में, अ, सोचते हैं, हमको, अ, हमको शायद बदनाम करना चाहते हैं, हमारे ऊपर तंत्र मंत्र करते हैं, उसका असर हम पर नहीं पड़ेंगे जब तक हम पाप में ना हो। और इसलिए यूदित के अध्याय पांच वचन अठारह, वचन सत्रह अठारह, बहुत सुंदर वचन, ईश्वर के राज्य के कई रहस्य यहां पर बताया गया। अध्याय पांच वचन सत्रह, जब तक ये अपने ईश्वर के सामने पाप नहीं करती थी तब तक वो सकुशल रहती थी, क्योंकि इसका ईश्वर जो अधर्म से घृणा करता है इसके साथ था। हालेलुया, हालेलुया।
हालेलुया, हालेलुया।
ये वचन को दोहराइए, जब तक ये अपने ईश्वर के सामने पाप नहीं करती थी तब तक वो सकुशल रहती थी,
जब तक यह अपने ईश्वर के सामने पाप नहीं करती थी, तब तक वो सकुशल रहती थी, क्योंकि इसका ईश्वर
क्योंकि इसका ईश्वर जो अधर्म से घृणा करता है इसके साथ था।
जो अधर्म से घृणा करता है इसके साथ था।
इसलिए जब तक हम पाप से घृणा करते हैं, पाप से घृणा करने वाले ईश्वर हमारे साथ रहते हैं। हालेलुया, हालेलुया।
हालेलुया, हालेलुया।
तब जब प्रभु हमारे साथ रहेंगे हम सकुशल रहेंगे। आज कई लोग सकुशल नहीं रहते, कई परिवार सकुशल नहीं है। ईश्वर क्या चाहते हैं कि हम सकुशल रहें। प्रभु चाहते हैं कि हम सुखी रहे, प्रभु चाहते हैं हम अच्छे रहे। प्रभु नहीं चाहते कि हम बीमार रहे, प्रभु नहीं चाहते कि आपकी शादियां टूट जाए, प्रभु नहीं चाहते कि आप निसंतान रहे, प्रभु नहीं चाहते कि आप, आ, आपकी नौकरी चली जाए, प्रभु नहीं चाहते कि आप बेरोजगार रहे, प्रभु नहीं चाहते। लेकिन जो प्रभु नहीं चाहता हो रहे हैं, ये किसी बैरी का काम है। हमने बैरी को अवसर दिया। जब हम बैरी को मौका देंगे पाप के द्वारा, तब बैरी क्या क्या करते हैं। अगला वचन, परंतु जब वो निर्दिष्ट मार्ग से भटक गई, यूदित का अध्याय पांच वचन अठारह, तो बहुत से युद्धों द्वारा निर्बल होती गई। पहली बात, युद्ध हारने लगता है, कई युद्ध हार जाते हैं, शत्रु हावी होने लगता है। इसलिए तो यीशु ने कहा यूहन्ना के अध्याय आठ वचन चौंतीस, जो पाप करता है पाप का गुलाम हो जाता है, गुलाम हो जाता, दास हो जाता है, हमारा अधिकार चला जाता है, हम हार जाते हैं, हम किसी के कब्जे में आ जाता है। जब हम पाप में रहते हैं, हमारे ऊपर अधिकार किसका अधिकार चलेगा? पाप का अधिकार, क्योंकि हम पाप का दास, स्वामी पाप है। तब हमारी इच्छा नहीं बल्कि स्वामी की इच्छा हमारे ऊपर चलने लगती है। हम जानते हैं कि दास उसकी इच्छा के अनुसार काम नहीं कर सकता। उसको यदि कहीं जाना है, स्वामी की अनुमति की जरूरत है।
इसलिए जब हम पाप के दास बन जाते हैं तब पाप हमारे ऊपर हावी होते हैं और अपनी इच्छा के अनुसार हमारे साथ व्यवहार करेगा। तब क्या होगा? पहली बात, हम युद्ध हारने लगते हैं। अगला वचन, बंदी बनाकर देश से निर्वासित की गई। बंदी बन जाते हैं, दास। आजादी चली जाती है, आनंद चला जाता है, शांति नष्ट हो जाती है। हम बंदी हैं, आजादी नहीं है। हम जो भी चाहते हैं उसे पूरा नहीं कर पाएंगे और ईश्वर की इच्छा हम पर पूरी नहीं होगी, क्योंकि ईश्वर का अधिकार से हम वंचित होकर शत्रु के हाथों में चले जाते हैं। अगला वचन, देश से निर्वासित की गई। ये इसका मतलब क्या है? निर्वासन, ईश्वरीय राज्य के अनुभव से बाहर चला जाता है। जब तक हम ईश्वर के संतान हैं, जब तक हम प्रभु के वचन पर चलते हैं, हम ईश्वर के संतान हैं और ईश्वर के राज्य में है। इसलिए प्रभु ने कहा ईश्वर का राज्य तुम्हारे बीच में है। ईश्वर का राज्य का मतलब ईश्वर का शासन, ईश्वर का अधिकार। वो क्या क्या है? न्याय, शांति और आत्मा द्वारा प्रदत्त आनंद का विषय है ईश्वर का राज्य। रोमियो के चौदह सत्रह। हालेलुया, हालेलुया, इसलिए वो अनुभव से निर्वासित किया जाता है।
हालेलुया, हालेलुया।
पाप के द्वारा ईश्वरीय राज्य का अनुभव नष्ट हो जाता है, निर्वासन में चला जाता है। शत्रु के राज्य का अनुभव हमारे अंदर आ जाता है। वहां पर तो एक गुस्सा, क्रोध, छोटी छोटी बातों पर बहुत क्रोध, निराशा, धमकी देता है, मरने के बारे में सोचता है। यह सब शत्रु के राज्य का अनुभव है। हालेलुया।
हालेलुया।
अगला वचन, ईश्वर का मंदिर ध्वस्त किया गया। इसके ईश्वर का मंदिर ध्वस्त किया गया। हमारा ईश्वर का मंदिर शरीर है। क्या तुम नहीं जानते हो तुम्हारा शरीर ईश्वर का मंदिर है? तो ईश्वर का मंदिर ध्वस्त किया जाता है। पाप के कारण शरीर में काफी नुकसान होने लगता है, एक के बाद एक बीमारी। इसलिए वचन कहता कई लोग अपने पापों के कारण बीमार पड़ गए, वे अपने कुकर्मों के कारण कष्ट झेल रहे थे, मृत्यु के द्वार तक पहुंच गए। स्तोत्र संख्या 107 वचन 17। पापों के कारण कष्ट झेल रहे। वचन 18, हर प्रकार के भोजन से घृणा करने लगे, मृत्यु के द्वार तक पहुंच गए। इसलिए ईश्वर के मंदिर ध्वस्त किया जा रहा। अगला वचन, शत्रुओं ने इसके नगर अपने अधिकार में कर लिए। जब एक व्यक्ति पाप करते हैं, उसका नगर वो क्या है? उसका परिवार है।
एक व्यक्ति का पाप उसके परिवार पर शत्रु के काम को लेके आता है। इसलिए माता पिता जब पाप करते हैं, बच्चों के ऊपर शत्रु का अधिकार आ जाता है। इसलिए बाइबल कहता है पापियों की संतान श्रापित रहते हैं। पाप का असर परिवार पे आ जाता है। इसलिए बाइबल कहता है जो दृढ़ता पूर्वक प्रभु पर श्रद्धा नहीं रखेगा, घर उजड़ जाएगा, घर पे उसका असर आ जाता है। उदाहरण के लिए प्रज्ञा ग्रंथ के अध्याय तीन वचन सोलह, व्यभिचारियों की संतान प्रौढ़ता तक नहीं पहुंचेगी। अवैध संसर्ग से उत्पन्न बच्चे नष्ट हो जाते हैं। तो बच्चों के ऊपर एक प्रकार के आ, शत्रु का काम मंडराने लगता है माता पिता के पाप के कारण। तो यही है, घर में, उसके नगर में आ, शत्रु का अधिकार हो जाता है। यह सब किसी बैरी का काम है, लेकिन हम में ज्यादातर लोग सोच रखते हैं कि ये प्रभु का ही कार्य है। प्रभु का कार्य नहीं है। पाप करने पर, पाप में रहने पर शत्रु का काम हमारे जीवन में होता रहता है। इसलिए सूक्ति ग्रंथ अध्याय उन्नीस वचन तीन, सूक्ति ग्रंथ अध्याय उन्नीस वचन तीन में हम इस तरह पढ़ते हैं, मनुष्य की अपनी मूर्खता उसका सत्यानाश करती है, किंतु वह प्रभु के विरुद्ध भुनभुनाता है। प्रभु के विरुद्ध भुनभुनाता है, हे प्रभु तूने ऐसा क्यों किया, मेरे बच्चों के साथ तूने ऐसा क्यों किया, मेरे परिवार को तू बर्बाद क्यों किया। कई लोग पूछते हैं, कई लोग प्रभु से नाराज होकर प्रार्थना करना, गिरजा जाना सब बंद करता है। गुस्सा है, नाराज है, क्योंकि प्रभु ने हमारे साथ क्यों किया। वचन कहता है मनुष्य तुम्हारी मूर्खता ही तुम्हारा सत्यानाश किया, किंतु तुम प्रभु के विरुद्ध भुनभुना रहे हो। उपदेशक ग्रंथ अध्याय सात वचन उनतीस में हम पढ़ते हैं, ईश्वर ने मानव जीवन को सरल बनाया, किंतु मनुष्य ने तर्क वितर्क से जटिल बना दिया अपने जीवन को। You have made your life complicated, God made you simple. प्रभु ने तुम्हें सरल बनाया, तुम्हारे जीवन को अच्छा बनाया। इसलिए शुरुआत में जो प्रभु ने सब कुछ को बनाया, उसके बाद देखा सब अच्छा लगा। आकाश को बनाया और देखा अच्छा लगा, पृथ्वी बनाई, सूरज चाँद सितारों को बनाए, पेड़ पौधों को बनाए, देखा अच्छा लगा। किंतु आज जब हम देखते हैं ये सभी जगह में ये जो गंदगी, जो बुराई दिखाई देते हैं, ये उप-, ये प्रभु का कार्य नहीं है। आशीषों से हम वंचित रहते हैं, उसका कारण प्रभु नहीं है। यिर्मयाह नबी के अध्याय पांच पच्चीस में हम पढ़ते हैं, तुम्हारे पापों ने तुम्हें इन वरदानों से वंचित कर दिया।
इसलिए समय पर वर्षा नहीं होती है। आशीषों की वर्षा समय पर क्यों नहीं होती है? पाप के कारण है। बोलिए हालेलुया, हालेलुया।
हालेलुया, हालेलुया।
प्रभु की स्तुति हो, प्रभु को धन्यवाद, हालेलुया, हालेलुया।
प्रभु की स्तुति हो। प्रभु को धन्यवाद। हालेलुया, हालेलुया।
इसलिए जो पाप करता है अपने को हानि पहुंचाता है, अपने परिवार को हानि पहुंचाता है और अपने प्रियजनों को हानि पहुंचाता है, आशीषों से वंचित करता है। इसलिए प्रवक्ता ग्रंथ अध्याय 19 वचन 4 में हम पढ़ते हैं, जो पाप करता है अपने को हानि पहुंचाता है। इसलिए तोबित के ग्रंथ के अध्याय 12 वचन 10 में हम पढ़ते हैं, जो पाप करते हैं वे अपने जीवन के सबसे बड़े शत्रु है। अपना जीवन का शत्रु, पाप करने वाले अपना जीवन का शत्रु बनता, कोई नहीं है, बाहर से नहीं है। हम दूसरों पर दोष लगाते, तेरे कारण ऐसा हुआ, किसी ने और कुछ किया, और इस तरह हम लोग सभी लोगों पर दोष लगाते रहते हैं कि शायद नेता लोगों पर दोष लगाता, उनके कारण हमारे ऊपर तकलीफ आए बोलते हैं। वातावरण पर, मौसम पर दोष लगाते हैं। किंतु हम लोगों को क्या चाहिए, वचन हमें बताते हैं। आ, एक सुंदर वचन हमको इस समय वो है लमेंटेशन, शोक गीत। शोक गीत में हम इस तरह पढ़ते हैं कि हे मनुष्य, तुम शिकायत क्यों करते हो, तुम शिकायत क्यों करते हो? अच्छा यही है कि तुम अपने पाप पर नियंत्रण रखे, तुम अपने पाप पर नियंत्रण रखे और अपने हृदय और हाथ प्रभु की ओर उठाए। हालेलुया, हालेलुया।
हालेलुया, हालेलुया।
हे मनुष्य, तुम, आ, तुम क्यों शिकायत करते हो, तुम शिकायत क्यों करते हो? अच्छा यही है कि तुम अपने पा-, हृदय और हाथ, अध्याय तीन, अध्याय तीन वचन उनचालीस और चालीस। मनुष्य क्यों शिकायत करते हो? इसे अच्छा है कि वह अपने पापों पर नियंत्रण रखे। हम अपने आचरण की जांच और परीक्षा करें, प्रभु की ओर अभिमुख हो जाए। हम अपने हृदय और हाथ स्वर्ग के ईश्वर की ओर कर ले और कहे, हमने पाप और विद्रोह किया है प्रभु, हमने विद्रोह किया, पाप किया। इस तरह हमें बोलना चाहिए। इसलिए बारूक के ग्रंथ में हम लोग अध्याय दो वचन पांच में इस तरह पढ़ते हैं, दो पांच, बारूक का ग्रंथ अध्याय दो वचन पांच, हम शासक नहीं बल्कि दास बन गए, क्योंकि हमने उसकी वाणी का तिरस्कार किया।
और अपने प्रभु ईश्वर के विरुद्ध पाप किया। हमने प्रभु के विरुद्ध पाप किया, इसलिए हम शासक नहीं, हम दास बन गए हैं। हालेलुया, हालेलुया।
हालेलुया, हालेलुया।
प्रभु की स्तुति हो, प्रभु को धन्यवाद, हालेलुया, हालेलुया, और एक विशेष बात, पाप से जुड़ी हुई एक और विशेष बात को हम लोगों को मन में रखना चाहिए, याद रखना चाहिए।
प्रभु की स्तुति हो। प्रभु को धन्यवाद। हालेलुया, हालेलुया।
वो कुछ इस प्रकार है। प्रवक्ता ग्रंथ के अध्याय 27 में, 27 वचन 30, जो बुराई करता है उसे उसी से हानि होती है, यद्यपि वो नहीं जानता कि वो कहां से आती है। ये वचन को जरा दोहराइए। हालेलुया, जो बुराई करता है उसे उसी से हानि होती है।
हालेलुया। जो बुराई करता है उसे उसी से हानि होती है।
किससे हानि होती है?
उसी से।
उसी से, मतलब बुराई से हानि होती है। जो बुराई करता है उसको उसी से हानि होती है। बोलिए हालेलुया, और एक बार दोहराइए, जो बुराई करता उसे उससे हानि होती है, यद्यपि वो नहीं जानता
हालेलुया। जो बुराई करता उसे उससे हानि होती है, यद्यपि वो नहीं जानता
कि वो कहां से आती है।
कि वो कहां से आती है।
हालेलुया,
हालेलुया।
तो हमको नहीं पता कि ये हानि कहां से आती है, ये नुकसान क्यों होती है, ये परेशानी कहां से आती है, नहीं पता। किंतु वचन कहता है जो बुराई करता है उसे उसी से हानि होती है, बुराई से हानि होती है, किंतु नहीं जानता ये कहां से आती है। और जब बुराई से जब हानि होने लगती है, ये बुराई से जो हानि होती है उसमें एक विशेषता है। इसको समझने से जीवन के कई तकलीफों के पीछे क्या कारण है हमको समझ में आएगा। उसको समझना है तो हमें प्रज्ञा ग्रंथ में जाना है। प्रज्ञा ग्रंथ कई समस्याओं का उत्तर लेके आता है। सो प्रज्ञा ग्रंथ अध्याय 11 वचन 16, जिससे वे समझे कि कोई जिसके द्वारा पाप करता है उसी के द्वारा उसे यंत्रणा दी जाती है। इस वचन को जरा हम लोग दोहराएंगे। जिससे वे समझे कि जिस कि, कि कोई जिसके द्वारा पाप करता है उसी के द्वारा उसे यंत्रणा दी जाती है।
जिससे वे समझे कि कोई जिसके द्वारा पाप करता है उसी के द्वारा उसे यंत्रणा दी जाती है।
हालेलुया, हालेलुया,
हालेलुया, हालेलुया।
जिसके द्वारा पाप करता है उसी के द्वारा यंत्रणा आती है। पाप को जीवन में यंत्रणा लेके आने की अनुमति है, अधिकार है, वो पाप का नियम है।
और इसके खिलाफ प्रभु भी नहीं जा सकता, कारण क्योंकि हर एक वचन स्वर्ग में स्थापित किया हुआ है। Every word is fixed in heaven. उसके खिलाफ प्रभु भी नहीं जाता। लिखी हुई वचन जरूर पूरी होती है। तो उस पर लिखे हैं, जो कोई जिसके द्वारा पाप करेगा उसके द्वारा यंत्रणा आएगी। इंग्लिश के ट्रांसलेशन इस प्रकार है that you should know punishment for sin will take the same form of sin itself. इसका मतलब पाप का रूप और विपत्ति का रूप एक समान होगी, क्योंकि जिस एरिया में पाप होता है उसी एरिया में बाद में सफरिंग, पनिशमेंट, यंत्रणा आएगी। हालेलुया, हालेलुया।
हालेलुया, हालेलुया।
इसको यरूशलेम बाइबल में हम लोग इस तरह ट्रांसलेशन उसका पढ़ते हैं कि इंग्लिश में यरूशलेम बाइबल जो है उसका वो वर्जन का ट्रांसलेशन इस प्रकार है that they should know instrument of sin becomes instrument of punishment. Old Jerusalem Bible में इस तरह, इस प्रकार है that they should know that agent of sin becomes agent of suffering. Hallelujah, hallelujah.
hallelujah, Hallelujah.
यीशु की स्तुति हो, यीशु को धन्यवाद, हालेलुया, हालेलुया।
यीशु की स्तुति हो। यीशु को धन्यवाद। हालेलुया, हालेलुया।
इसलिए हम देखते हैं पुराने विधान में याकूब ने अपने पप्पा को, अपने भाई को सब धोखा देते हुए एक आशीर्वाद को हासिल किया था। उसके बाद भागा था और अपने मामा के साथ जाकर बैठे थे। लेकिन अगले 20 साल में उनके साथ जो भी हो रहे हैं, उनके सिर पे तो आशीर्वाद तो लेके आए, लेकिन उसके साथ क्या क्या हो रहे हैं, बराबर धोखा उनके साथ हो रहे हैं। किसी से शादी करना चाहा, उसके लिए 7 साल काम किया, लेकिन उसके बाद शादी में वो नहीं, दूसरे कोई मिले, धोखा। उसके बाद हम देखते हैं पूरे 20 साल वहां पर उसने काम किया, उसमें कम से कम 10 बार उनके, उनके सैलरी जो है, तनख्वाह जो है, कम किया गया। उनके साथ बराबर बेईमानी की गई, उनके साथ कई बार धोखा हुई, 20 साल तक बराबर धोखा होते जा रहे। लेकिन क्या लेकर आए थे? आशीर्वाद लेके आए थे, लेकिन पाप ऑपरेट होता है उसके जीवन में, पाप अपना काम करता है। इसलिए बाइबल कहता है तुम्हारा पाप तुम्हारा पीछा करेगा। इसलिए हम लोग गणना ग्रंथ के 32, आ, वचन 23, अध्याय 32 वचन 23 में हम पढ़ते हैं कि तुम्हारा पाप तुमको ढूंढ निकालेगा। Your sin will find you out wherever you go. Hallelujah, hallelujah.
hallelujah, Hallelujah.
इसलिए पाप जब आपको ढूंढ निकालेगा, पाप जिस एरिया में हुई है उसी एरिया में यंत्रणा आपको मिलेंगे। आपने किसी के साथ धोखा दिया, आपके साथ धोखा होगी। आपने, अ, पैसा के क्षेत्र में पाप किया तो पैसा के क्षेत्र में दुख मिलता जाएगा, विपत्ति।
बच्चा नहीं चाहिए बोलकर शायद गर्भपात करते हुए पाप किया और जीवित रहने वाले बच्चों के द्वारा आपको तकलीफ होने लगेंगे। किसी व्यक्ति के द्वारा आपने पाप किया और उसके बाद शायद उसी से शादी किया हो, फिर भी वो व्यक्ति के द्वारा आपको तकलीफ, यंत्रणा होती रहेगी, मिलती रहेगी। ये पाप का नियम है। कई लोग इस बात से अनभिज्ञ रहता, अज्ञान रहते हैं। इसलिए बाइबल कहते हैं यंत्रणा की कारणों की अज्ञान बहुत दुखदाई है। प्रज्ञा ग्रंथ के अध्याय 16 वचन 12 में, मन में सहायता की जितनी कम आशा है, यंत्रणा के कारण का अज्ञान उतना ही दुखदाई है। यंत्रणा के कारण की अज्ञान क्यों सहना पड़ रहे है, क्यों आपके जीवन में यह सब कुछ हो रही है, बराबर क्यों उन्नति नहीं हो रही है, ये आप नहीं जानते हैं। सोचते हैं सब बाई चांस में हुआ होगा या ऊपर वाले की मर्जी होगी। ऐसा कुछ भी बाई चांस में नहीं होती है। ऊपर वाले की मर्जी के खिलाफ आपके साथ ये सब होने के पीछे कुछ ऐसा पाप होगा जिसके लिए आपने पश्चाताप नहीं किया हो, जिसके लिए पाप क्षमा नहीं मिला हो, जिस पाप का खाता आपने खोल रखा उसके बाद उसको बंद करने के लिए प्रभु को अनुमति नहीं दी, पश्चाताप के द्वारा, पाप स्वीकार के द्वारा अनुमति नहीं दी, तो वो पाप के खाते में चाहे कितने भी साल क्यों ना हो बीते, विपत्ति आती रहेगी, क्योंकि पाप अपने आप खत्म नहीं होता। Sin is never exhausted by itself. पाप अपने आप खत्म नहीं होती है। बोलिए हालेलुया, हालेलुया।
हालेलुया, हालेलुया।
लेकिन पाप जब कई साल के बाद भी आपका पीछा करेगा, आपको ढूंढ निकालेगा, उस समय वो उस समय वो कैसा आपको ढूंढ निकालेगा और उस समय आपके पास जब पाप आएँगे उसके कार्य कैसा होगा, इसको समझने के लिए एक और वचन हम लोग सीखेंगे। वो वचन, अ, सूक्ति ग्रंथ के अध्याय 22 में है। हम आपको पढ़कर सुनाएँगे। सूक्ति ग्रंथ के 8वां वचन में हम इस तरह पढ़ते हैं, जो अन्याय बोता है विपत्ति लूनेगा। हालेलुया, पवित्र आत्मा इस उदाहरण को हमारे सामने रखते हैं, जो पाप बोएगा विपत्ति को लुनेगा।
हालेलुया।
बोना और लुनना सारे बच्चे भी जानते हैं कि हम यदि बोते हैं कुछ सा-, कुछ समय के बाद, कुछ महीने के बाद हम लुनेंगे। और इसमें पवित्र आत्मा क्या बात और समझाना चाहेंगे, बोते समय जितना हो, शायद धान 5 किलो आप लोग बीज बो रहे हैं, और जब कटाई का समय 5 महीना, 6 महीना, 7 महीने के बाद जब कटाई होगी, कटाई के समय में जब हम लोग मिलकर जब कटाई करेंगे और उसके बाद आपको एक बात, अ, पक्की बात है, वो है 5 किलो जो बोया था वो नहीं, उससे ज्यादा जरूर हम लोग पाएँगे। मतलब a multiplied quantity we will reap.
बोते समय थोड़ा है लेकिन लूनते समय बहुत ज्यादा है। इसका मतलब बोते समय पाप थोड़ा है लेकिन लूनते समय विपत्ति है वो बहुत ज्यादा होगी। बोलिए हालेलुया।
हालेलुया।
ऐसा नहीं बोल सकता कि मैंने एक किलो पाप किया है तो मैं एक किलो विपत्ति, एक किलो सजा भोगूंगा, नहीं होगा। मल्टीप्लाइड क्वांटिटी। इसलिए याद रखना, दाऊद ने दावीद ने एक पाप किया था, एक बतशबा नामक स्त्री के साथ, किसी और की पत्नी थी, उनके साथ गलत संबंध बनाए और उस स्त्री गर्भवती हुई, उसको छुपाने के लिए उनके पति को मरवा डाले और उसके बाद सोचा कि पाप को मैंने अच्छा से छिपाया, किसी को पता नहीं चला, किंतु बाद में क्या-क्या हो रहे हैं हम लोग आगे देखते हैं। दाऊद के परिवार में फिर क्या-क्या हो रहा, दाऊद के घर में क्या हुआ। दाऊद की बेटी के साथ दाऊद का एक बेटा बलात्कार करता है, अम्नोन तामार के साथ बलात्कार किया, तो वापस आ गया घर में। और उसके बाद उस अम्नोन को उसका भाई दाऊद का बड़ा बेटा अबशालोम तलवार से मार डाला। तो पाप का रूप और विपत्ति का रूप समान समान है। जो कोई जिसके द्वारा पाप करेगा उसके द्वारा यंत्रणा मिलेगा। इसलिए तो प्रभु ने एक बार कहा था, तलवार म्यान में रखो, जो तलवार उठाता है तलवार से ही नष्ट होगा। Instrument of sin becomes instrument of punishment. जिस एरिया में पाप होगी उसी एरिया में सफरिंग आएगा। तलवार उठाएंगे, तलवार से मरेंगे। हालेलुया, हालेलुया।
हालेलुया। हालेलुया।
और दाऊद ने जो पाप किया था, लेकिन उसके बाद जब विपत्ति आई, वो विपत्ति थोड़ी नहीं थी। उसके बाद फिर क्या हुआ? दाऊद को, दाऊद के बेटी को बचा नहीं पाए और बेटे को बचा नहीं पाए, और वो बेटा बड़ा वाला बाद में अपने दोस्तों को सब मिलाकर एक सेना ने सेना बनाता, उसके बाद अपने पप्पा के खिलाफ आ जाता है, दाऊद को मारना चाहता है। अब दाऊद के सामने केवल दो बातें आई, एक, या तो मैं अपने बेटे को मारूं या मैं महल छोड़कर भागूं। उसने अपने महल को छोड़ने के लिए निर्णय लिया और रातों रात महल छोड़कर, अपना कुर्सी छोड़कर, अपना सब कुछ छोड़कर वो जंगल की ओर भागा। वचन में लिखा है, भागते समय, जब घर छोड़कर जाते समय वो वो जूता भी पहन नहीं पाया, नंगे पांव भागा। वचन इसके द्वारा हमको ये शिक्षा देते हैं कि एक राजा भी क्यों न हो, प्रभु के भक्त भी क्यों न हो, जब पाप करते हैं, पाप जब आपका पीछा करेगा, उस समय आपको आपके जीवन में जब सबसे जरूरी चीजों से भी आपको वंचित कराएगा। जब भागते समय चप्पल भी, एक जूता भी पहन नहीं पाया। हालेलुया।
हालेलुया।
जो पाप करता है पाप का दास है, गुलाम बना, इसलिए राजा है। अब राजा के अधिकार उनसे छीन लिया गया। पाप आपको आपके साथ क्या क्या कराएगा। और उसके बाद रास्ते में जब दाऊद जब भाग रहा है, रास्ते में बैठा हुआ एक आदमी राजा का एक राजा के एक प्रजा है, शमई उसका नाम है, वो गंदी गंदी गालियां बक रहे हैं, पत्थर उठा के उसको राजा को मारता है। संदेश क्या है? राजा का प्रजा के ऊपर का अधिकार भी नष्ट हो गया, प्रजा राजा के खिलाफ आ जाती है पाप के कारण। और उसके बाद हम देखते हैं राजा जब आ, दाऊद जाकर आ, जंगल में छिप जाते हैं, उसका बेटा उनको पाए बगैर वापस आ जाता है और इसलिए उसने दाऊद की पत्नियों के साथ सरेआम बलात्कार करता है। वो भी छत के ऊपर उसने ये गलत कार्य किया। इसका मतलब क्या है? पप्पा ने जो कार्य, पिता ने जो कार्य चोरी छुप के किया था, बेटा अपने समय में इसको सरेआम करता है। पाप कई गुना बढ़ जाता है। जब विपत्ति के रूप लेकर जब घर में वापस आते हैं, पाप बढ़ जाते हैं। बोले हालेलुया, हालेलुया।
हालेलुया, हालेलुया।
इसलिए प्रियजनों, पाप की इस भयानकता के बारे में इसलिए प्रभु हमको जानकारी देते हैं, जिससे हम पाप को अपने पास में रहने ना दे, बल्कि पाप को आ, समाप्त करने का अधिकार रखने वाले के पास पहुंचा दे। इसलिए प्रभु कहते हैं पश्चाताप करो, तुम क्यों मरना चाहते हो, मेरे पास लौट आओ। बोले हालेलुया, यीशु की स्तुति हो, यीशु को धन्यवाद, हालेलुया, हालेलुया।
हालेलुया। यीशु की स्तुति हो, यीशु को धन्यवाद। हालेलुया, हालेलुया।
इसलिए प्रभु कहते हैं डरो मत। कई बार प्रभु का वचन कहते हैं इस दुनिया में आपको किसी से डरना नहीं है। प्रभु को सब कुछ के ऊपर अधिकार है, आपके पाप क्षमा करने का अधिकार है। इसलिए हमें हमें डरना नहीं है, इसलिए हमें प्रभु के पास जाना है। किंतु वही प्रभु और एक बात हमारे सामने रखे हैं मत्ती के सुसमाचार के अध्याय 10 वचन 28 में। अंत में इस वचन को भी हम सुने। प्रभु का वचन हमें बताते हैं, मत्ती का सुसमाचार अध्याय 10 वचन 28 में हम पढ़ते हैं, उनसे नहीं डरो जो शरीर को मार डालते हैं किंतु आत्मा को नहीं मार सकते, बल्कि उससे डरो जो शरीर और आत्मा दोनों का नरक में सर्वनाश कर सकता है। उससे डरो जो शरीर और आत्मा दोनों का नरक में सर्वनाश कर सकता है। हालेलुया, Hallelujah, hallelujah.
हालेलुया। hallelujah, Hallelujah.
जो शरीर को केवल मार सकते हैं किंतु आत्मा को नहीं मार सकते, उनसे नहीं डरना। बीमारी, परेशानी, गरीबी, आग हो, तलवार हो और पानी हो, समुद्र हो और तूफान हो, आंधी हो, कुछ भी हो, केवल शरीर को मार सकता है, उससे डरना नहीं है। किंतु जो आत्मा को भी मारेगा उनसे डरना चाहिए। प्रियजनों, प्रवक्ता ग्रंथ के अध्याय 21 वचन 1 और 2, पुत्र क्या तुमने पाप किया, फिर ऐसा मत करो, अपने पुराने पापों के लिए क्षमा मांगो। सांप के सामने की तरह पाप से दूर भागो, यदि पास जाओगे तो वो तुमको काटेगा। वचन 3, उसके दांत सिंह के दांतों जैसे है, वे मनुष्य की आत्माओं का विनाश करते हैं। आत्माओं का विनाश करता है पाप। इसलिए वचन कहता है जो शरीर और आत्मा दोनों का विनाश करता है उनसे डरो। अगला वचन, प्रत्येक पाप दुधारी तलवार है। दुधारी तलवार शरीर आत्मा दोनों को मारता है। इसलिए वचन कहता है पाप से डरना, पाप को अपने पास रहने नहीं देना। यदि तुमने पाप किया तो उसे दूर फेंको, पाप को अपने यहां ना रहने दो, पाप को अपने यहां ना रहने दो। हालेलुया, हालेलुया।
हालेलुया, हालेलुया।
यीशु की स्तुति हो, यीशु को धन्यवाद, अंत में इस वचन को दोहराते हुए हम इस, आ, इस समय प्रभु को धन्यवाद देंगे।
यीशु की स्तुति हो। यीशु को धन्यवाद।
इस वचन को हम दोहराएंगे। अय्यूब के अध्याय 11 वचन 13, तुम ईश्वर की ओर अभिमुख हो जाओ, उसके सामने अपने हाथ पसारो,
तुम ईश्वर की ओर अभिमुख हो जाओ, उसके सामने अपने हाथ पसारो।
यदि तुमने पाप किया तो उसे दूर फेंको,
यदि तुमने पाप किया तो उसे दूर फेंको,
अधर्म को अपने यहां ना रहने दो,
अधर्म को अपने यहाँ ना रहने दो,
पाप को अपने यहां ना रहने दो।
पाप को अपने यहाँ ना रहने दो।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
hallelujah, hallelujah, Hallelujah.
पाप की इस भयानकता को प्रभु ने अपने ऊपर ले लिया और पाप ने उनके साथ, हमारे पापों ने उनके साथ क्या किया? सर से पैर तक खून से भरा हुआ उसके रूप को हम जब देखते हैं सूली पर, भयंकर यातना सहते हुए निंदा सूचक सूली पर दो डाकुओं के बीच में जब प्रभु सबों से तिरस्कृत होकर जब मरते हम देखते हैं, हम अपने पाप को उन पर देखते हैं। इसलिए वचन कहता है उसका कोई पाप नहीं था, लेकिन हमारे कल्याणार्थ पिता ने उन्हें पाप का भागी बनाया। He made him to be sin who knew no sin.
ये पाप बोध हमारे हृदय में पश्चाताप को पैदा करे। प्राप्त वचनों की योग्यता से सच्चे पश्चाताप का वरदान हम इस समय मांगे। प्रभु यीशु के सामर्थ्यवान नाम पर सुनाए गए वचनों की योग्यता से हम आपको आशीर्वाद देते हैं। पिता, पुत्र, पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन।
आमीन।
जय यीशु।
जय यीशु।